cricket जगत में दो ही खबरें इस वक्त जो है ट्रेंडिंग है और इन्हीं की बातें हो रही हैं। एक है Pakistan, दूसरा है आईपीएल। जी हाँ, Pakistan because of wrong reasons और बहुत सारी मैनिपुलेशंस, और आईपीएल क्योंकि आईपीएल की शुरुआत 31 तारीख को हो रही है, यानी कि कल। दोनों के बारे में अब इस वीडियो पर हम करने जा रहे हैं बात। Pakistan वाले मुद्दे पर एज एज ए इंडियन मैं रिएक्ट करूंगा और आपको ऐसी चीजें बताऊंगा जो हमें एज फैन पता होनी चाहिए, और ये प्रोपेगेंडा जो Pakistan के नैरेटिव फैलाए जा रहे हैं उन्हें एक्सपोज करेंगे। आईपीएल के बारे में आगे वीडियो में बात करते हैं। नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। मेरा नाम है ईशान, लेकर आया हूं आपके लिए cricket की खबरें और cricket के ऊपर फैन रिएक्शन, क्योंकि हम एक फैन है cricket के और केवल और केवल cricket रिलेटेड बातें एज अ फैन करते हैं। हमारा कुछ लेना देना नहीं है एक्सपर्ट से, कौन क्या कह रहा है कौन क्या नहीं कह रहा। हम सिर्फ एज अ फैन सच बोलने की कोशिश करते हैं, अपनी ओपिनियन देने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला मुद्दा Pakistan वाला, और उस मुद्दे में मल्टीपल टॉपिक्स। क्या India जाएगा Pakistan खेलने के लिए? अगर Asia Cup Pakistan में नहीं जाता है India, तो क्या Pakistan आएगा भारत में World Cup खेलने के लिए? Pakistan कहता है अगर आपको न्यूट्रल वेन्यू चाहिए तो हमें भी न्यूट्रल वेन्यू चाहिए एंड ऑल that, पूरी खिचड़ी। यहां पर पहले ऑफिशियल बात करते हैं ICC की तरफ से, bcci की तरफ से, उनके हिसाब से चीजें क्रिस्टल क्लियर हैं। India Pakistan नहीं जाएगा, चाहे Asia Cup करवा लो चाहे कुछ भी करवा लो। 2025 में जो ICC ट्रॉफी होने वाली है वो भी आप समझकर अभी तैयारियां रखिए कि वहां पर नहीं होंगी। ये आज की तारीख में बहुत लोग शायद नहीं बात कर रहे होंगे, और जिन्हें सेंसेशनलाइज करनी है चीजें वो ये कहेंगे कि भारत तब क्या करेगा, but fact of the matter ये है, उस वक्त भी Pakistan में ये जो ICC का टूर्नामेंट होगा, चैंपियंस ट्रॉफी नहीं होगी, वो दुबई में शिफ्ट हो जाएगी, यूएई में शिफ्ट हो जाएगी और वहां पर सारी दुनिया जाएगी। होस्ट Pakistan ही रहेगा ऑब्वियसली, बट Pakistan में वो भी नहीं होगी। ये बात जो है बहुत सारे पाकिस्तानियों को मिर्ची की तरह लगेगी, कुछ लोग इसके ऊपर मानेंगे नहीं, बट फैक्ट यही होने वाला है। अब मुद्दे पे आते हैं जो करंट सिनारियो है Asia Cup का। India का स्टांस क्लियर है और India can well dictate things. India जो है भिखारिस्तान की तरह नहीं है जो दूसरों के टुकड़ों पर पलता है, उनका बोर्ड स्पेशली। India की सिचुएशन वैसी नहीं है। India जाए ना जाए वो करवाएं, India को फर्क नहीं पड़ता। इट इज ऑल अबाउट कि India अगर जा रहा है किसी टूर्नामेंट में, देन वो टूर्नामेंट सक्सेस या फेलियर माना जाता है। India के बिना कोई भी टूर्नामेंट अगर आप करवा रहे हो तो आप कहीं ना कहीं ये मान रहे हो वो सक्सेसफुल टूर्नामेंट नहीं हो सकता when you compare it when India is going, and that's the real matter of the fact. अब इसे कोई डिनाई करेगा तो वो बेवकूफ होगा, इसका कोई इलाज नहीं है। तो India का स्टांस ऑफिशियल क्लियर है, India का स्टार्ट पब्लिक में जो है क्लियर है, India क्लियर है कि भाई हम Pakistan नहीं जा रहे हैं। अगर आपको करवाना है तो मल्टीपल जो है न्यूट्रल वेन्यूज पर देख लीजिए, ऑप्शंस आपके पास हैं। बट Pakistan की हालत ऐसी नहीं है कि वो भारत के लिए दूसरी कंट्रीज भी ओपन करे, वहां पर खिलाए और Pakistan में भी खिलाए। आई डोंट थिंक वो इकोनॉमिकली पैसों के हिसाब से Pakistan अफोर्ड भी कर सकता है कि Pakistan बाकियों के साथ अपने मुल्क में खेले और जब India खेल रहा है उन सभी को भेजे बाहर और खुद बाहर जाए। और इवन फाइनल, अगर फाइनल एक मुल्क में नहीं हो रहा है जो उसका होस्टिंग राइट्स लेकर बैठा है, तो वो मैच या वो टूर्नामेंट करवाने का ही क्या फायदा। तो सब्र या एक सूझवान या एक बुद्धि वाली बात यही होगी कि Pakistan चुपचाप अगर Asia Cup करवाना चाहता है बिना India के तो कोई ऑप्शन है ही नहीं। नो वंडर की कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी कि बांग्लादेश, श्रीलंका जैसी टीमें, मे बी अफगानिस्तान जैसी टीमें वो साफ कह दे कि भैया अगर आप India नहीं बुला रहे हैं, India फ्री है उस वक्त, तो हम India में जाकर बायलैटरल या ट्राई सीरीज खेल लेते हैं, आप जैसा करना है कर लो। और ये बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है क्योंकि India ने श्रीलंका या अफगानिस्तान के साथ ये जून में मैचेस खेलने हैं। सो इट कुड बी एक से केस सिनेरियो बन सकता है कि अगर Pakistan Asia Cup करवाने की सोच भी ले तो ये बाकी टीमें मना कर दें और वो India में आकर अपना मैच खेल ले। Pakistan के लिए ये हजम होने वाली बात नहीं है। और ऑब्वियसली मदमुद्धियों को, जिन्हें बुद्धि की कमी है और केवल और केवल आकड़ में वो रहते हैं, उन्हें ये समझाना भी मुश्किल होगा। इसी तरह का एक नैरेटिव जो है वो World Cup के लिए भी सेट हो रहा है। तो Asia Cup हमारे लिए क्लियर है बात कि India तो नहीं जा रहा Pakistan में, यस न्यूट्रल वेन्यू पे करवाना है करवा लीजिए, हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। Pakistan की हेकड़ी नहीं कम हो रही है केवल और केवल, और वो भी ये नहीं कि Pakistan में बहुत लोगों की हेकड़ी, ये कुछ चुनिंदा जो है कीड़े हैं और उनकी हेकड़ी केवल और केवल इसलिए है क्योंकि उनकी राजनीति, उनका पॉलिटिकल स्टांस उन्हें सूट करता है ये नैरेटिव कि India के खिलाफ जितना वो दिखेंगे उतना वो बिकेंगे। केवल और केवल इस वजह से ये सारा रौला रप्पा डल रहा है। तो matter of the fact is कि India Pakistan नहीं जाएगा Asia Cup के लिए। Asia Cup अगर करवाना है Pakistan ने तो बाहर करवाना होगा और फुल फ्लैश करवाना होगा। ये यहां पर जाइए वहां पर जाइए, किसी के मैचेस वहां पर किसी के यहां पर, ऐसा नहीं होने वाला। और इसी नैरेटिव के ऊपर, क्योंकि Pakistan को अब पता है कि भाई India को कन्विंस करना और India को Pakistan में बुलाना इट्स नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, अब उन्होंने एक नए दाव खेलने शुरू कर दिए हैं, नैरेटिव्स सेट करने शुरू कर दिए हैं। और ये नैरेटिव्स और बुरे लगते हैं जब reputed site such as ESPN Cricinfo, I think उनका नाम है, इन जैसी साइट्स या ऐप्स जो हैं, ये न्यूज़ जो है ऑब्वियसली ये सारी न्यूज़ जो है उनकी ओपिनियन होती है, सोर्सेज बेस्ड होती है और तथ्य या वो इसकी जिम्मेवारी नहीं लेते हैं, कोई भी नहीं लेता है। उनकी न्यूज़ में भी कुछ पाकिस्तानी रिपोर्टर्स हैं, कुछ पाकिस्तानी फेवर्स हैं, या उन्हें जो है कुछ नए रिपोर्टर्स हैं जिन्हें सेंसेशनलाइज चीज़ें करनी है, वो ऐसी स्टोरीज प्लांट कर रहे हैं या कर देते हैं। जैसे कि कल को भी आई ऐसी खबरें कि Pakistan जो है वो भी डिमांड कर रहा है India से और बहुत स्ट्रांगली डिमांड कर रहा है कि हम भी India नहीं आएंगे, हमारे मैच बांग्लादेश में खिला दीजिए। भाई औकात में रहो, प्लीज अपनी औकात में रहो और हैसियत से ज्यादा बोलने की जरूरत तो बिल्कुल नहीं है। आपका India में आना ये भी आप समझिए आपके लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है, आपके लिए एहसान है, आपके लिए बहुत बहुत बड़ी जो है एक उपलब्धि है कि आपको इंडियन गवर्नमेंट ने कह दिया है कि हम वीजाज आपके क्लियर कर देंगे। अगर इंडियन गवर्नमेंट वीजाज नहीं भी क्लियर करती और क्लियरली इवन अगर आईसी के ICC के सामने भी खड़ जाए कि भाई Pakistan को बाहर करो, तो लिटरली आप ये मान कर चलिए ICC कुछ नहीं करेगा या कर सकता। इंडियन गवर्नमेंट या India या bcci जो है आईपीएल या इसके अलावा और टूर्नामेंट्स करवाकर अपना रेवेन्यू पूरा कर सकता है। इस वक्त वर्ल्ड cricket को India की जरूरत है, India को वर्ल्ड cricket की शायद उतनी ज्यादा जरूरत ना है। तो इसलिए ये इवन एक कोई ICC में मैनेजर लेवल पर एक बंदा है इनका, पाकिस्तानियों का, obviously with the help of सभी ग्रुप्स उन वो बने हैं, उनकी अकेले की पावर तो नहीं है क्योंकि रोटेशन चलती है, तो उस रोटेशन में ICC को रिप्रेजेंट करने के लिए एक मैनेजर लेवल पर जो है एक पाकिस्तानी है वहां पर, और वो महाशय जो है जरूरत से ज्यादा जो है केवल और केवल अपनी जो है ऊंची करने के लिए केवल और केवल जो है एक न्यूज़ जो है फ्लैश करवाते हैं और कहते हैं कि बांग्लादेश में जो है Pakistan जाएगा खेलने के लिए, India नहीं आएगा। और उसकी हवा जो है I think एक घंटा भी नहीं हुआ था, उसकी हवा ICC, bcci और सभी ऑफिशियल्स ने निकाल दी और पुश कर दिया और क्लियरली कह दिया ये एजेंडा, ये बात तो उस पूरी मीटिंग में हुई भी नहीं और ना हो सकती है। India is very well clear कि किसी को भी खेलना है मोर देन वेलकम, क्योंकि ICC का टूर्नामेंट है। India में आने की ना सिक्योरिटी दिक्कतें हैं, ना किसी की हैसियत है मना करने की, और जिन्हें तकलीफ है अपने घर पर बैठे किसी के लिए सेपरेट वेन्यू नहीं होने वाला। और इसलिए जो है ये जो नैरेटिव बैठाने की कोशिश की Pakistan media ने या कुछ चुनिंदा जो है कीड़ों ने, उनकी जो है हवा साथ के साथ निकाल दी गई। और हमें एज अ फैन क्या सीख मिली? हमें एज अ फैन ये सीख मिली कि जिस तरह आप जो है जरूरत से ज्यादा जो है अपने से बड़े, अपने से हैसियत में बढ़े और जो मेन डिक्टेट कर रहे हैं उनसे पंगे नहीं लेते हैं। ये पाकिस्तानियों को, ये पाकिस्तानी जब मैं बोल रहा हूं स्पेसिफिक कुछ लोग स्पेशली जो बोर्ड में हैं उन्हें बात कर रहा हूं कि उन्हें जो है केवल और केवल क्योंकि उनका धंधा इसके ऊपर चलता है। कुछ दिन पहले आपको याद होगा रमीज राजा बहुत जो है हेकड़ी मारकर निकल रहे थे कि ये हो जाएगा, मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। ऑल इन ऑल सभी जो है जो नेक्स्ट बंदे आए, उनके चीफ आए, जो कुछ आया, और इवन रमीज राजा भी पूरा जो है डैश डैश की तरह, झाग की तरह बैठ गए। तो आपको समझना चाहिए, आई थिंक मेजॉरिटी लोग हम समझते ही हैं कि Pakistan की औकात नहीं है कि वो India को cricket में या कहीं भी जो है डिक्टेट करे चीज़ें। ये केवल और केवल वो कहते हैं ना भूख मरी के शिकार जो हैं, ये केवल और केवल भौंकना जानते हैं, काटना ये केवल और केवल बैक बाइटिंग करते हैं। ये कहीं ना कहीं जो है इतना स्टांस नहीं लेते कि ये cricket की फील्ड में या ओवरऑल India के खां जो है सामने ज़्यादा बकवास मारें अपनी। तो ये हम जो है रियलाइज करें कि ये जो नैरेटिव सेट हो रहे हैं और ये इस्टेब्लिश, ये जो जो न्यूज़ चैनल, जो जो media हाउसेस ये खबरें प्लांट कर रही हैं और उसे थोड़ा सा आगे, एक होता है खबर का केवल और केवल बताना, एक होता है सोर्स बेस खुद बताना। हमें आइडेंटिफाई करना होगा कि ये कौन सी खबरें हैं, कौन सी न्यूज़ चैनल्स हैं जो ये सारे नैरेटिव सेट कर रहे हैं, और कहीं ना कहीं हमें दिमाग में रखना होगा कि ये गड़बड़ वाले चैनल्स हैं, ये गड़बड़ वाली चीज़ें हैं। जो लोग पाकिस्तानियों को, जो लोग Pakistan चैनल्स को, जो लोग ये क्लियरली नहीं बोलते कि भाई ऐसा पॉसिबल ही नहीं है और ऐसा हो नहीं सकता और ये शर्त आप रख रहे हैं एंड ऑल दैट, वो सारी बकवास है। वो केवल और केवल Pakistan ऑडियंस को वो एक केवल और केवल वो कहते हैं ना इंप्रेस करने की कि उन्हें बुरा ना लग जाए, ये कोशिश हो रही है। मैं देख रहा हूँ वीडियो काफ़ी बड़ी हो गई है, तो आईपीएल को हम जो है नेक्स्ट टॉपिक के लिए डिस्कस करेंगे। आईपीएल आ रहा है इकतीस तारीख को, इस चैनल पर आईपीएल की बातें तो हम करेंगे ही करेंगे, जिस दिन मैच होंगे उनके बारे में, और गेम प्लेस भी इस चैनल पर आ रहे हैं। हम जो है एज अ फैन जो है एंजॉय कर रहे हैं गेम प्लेस। लाइव के सेक्शन में आपको सभी गेम प्लेस मिलेंगे और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि जिस दिन जौन सा मैच होगा हम पहले ही उसका रिजल्ट जो है गेम प्लेस के जरिए निकालने की कोशिश करेंगे। उसमें मेरी टीम्स होंगी, उसमें हमने क्यों किया, सेलेक्ट किया है, कैसे सेलेक्ट किया, वो सब हम डिसाइड करेंगे गेम प्लेस में। और बाकी जो है मैच का एनालिसिस, व्यूज, रिव्यूज, जो मैच के रिलेटेड बातें हैं शॉर्ट्स में, वो सब बातें करते रहेंगे। और जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब चैनल को जरूर कर दीजिए। किसी को अगर कुछ बुरा लगा तो माफी, बट अगर किसी पाकिस्तानी को सच सुनकर जो है बुरा लगा उसके लिए कोई माफी नहीं। जो सच है वो हमने बात की है, मानो या ना मानो औकात आपको पता लग जाएगी, रियल खबर आपको पता लग ही जाएगी। और I repeat, Pakistan is not in state कि वो डिक्टेट कर सके भारत को इन cricket फील्ड और इन एनी अदर फील्ड। सो हैसियत में रहना ही सजेशन रहेगी। बाकी आप लोग अपना व्यू कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और हाँ, इस चैनल पर मैं किसी को बैन नहीं करता हूं, तो जो भी गंदमंद अगर किसी ने बोलना होगा, अगर ये बोलेंगे तो खुले तौर पर जो है वो कर सकते हैं, बट जो अच्छा बोलना चाहते हैं, जो अच्छा बोलते हैं, वो मोर देन वेलकम है। तो मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट किसी वीडियो पर। Thank you very much, take care, bye bye.